इस वीडियो में हम सुनेंगे मेरे सब्सक्राइबर्स ने भेजी हुई कुछ अविश्वसनीय कहानियाँ। ये एक कोलैबोरेशन वीडियो है जो मैंने Dheeraj Awale के साथ किया है और अगली आवाज़ होगी धीरज की।
मेरा नाम Dheeraj Awale है और मैं अपने चैनल पर हर हफ्ते आपके लिए लाता हूँ डरावनी और सच्ची भूत की कहानियाँ। इसके अलावा मेरे चैनल पर आपको भूतों से जुड़े कई खौफनाक वीडियोस देखने को मिलेंगे और साथ ही कई रहस्यमयी फैक्ट्स और दुनिया में मौजूद अजीबोगरीब भूतिया चीज़ों की जानकारियाँ भी मैं अपने चैनल में आपको दिखाता हूँ। मेरा नाम रवीश है। मेरी ये कहानी तब की है जब मैं 12 साल का था। एक रात मैं और मेरी बहन ने नाइट आउट करने का प्लान बनाया। रात के लगभग 3 बज रहे थे जब मेरी बहन ने कहा कि उसे नींद आ रही है और वो सोने के लिए चली गई। अब मैं कमरे में अकेला था। पता नहीं क्यों उस समय मेरा सर दर्द होने लगा था, मगर मैंने इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। तभी मुझे लिविंग रूम से कुछ आवाज़ आती हुई सुनाई दी। ऐसा लग रहा था कि लिविंग रूम में कोई आगे पीछे चल रहा हो, जबकि लिविंग रूम में उस समय कोई भी नहीं होता था। उस आवाज़ से मुझे बहुत डर लगने लगा और मैं भी कमरे में वापस चला गया, जहां मेरी मम्मी और बहन सो रहे थे। सुबह के 4:30 बज चुके थे, लेकिन नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। उस आवाज़ को मैं अब भी सुन सकता था। डर के मारे मैंने अपने आप को ब्लैंकेट से पूरा ढक लिया और फिर पता नहीं कब मुझे नींद आ गई। मुझे एक सपना दिखाई दिया जिसमें मैं अपने आप को देख रहा था, मगर वो जो भी था उसकी बाईं आंख पूरी तरह से काली थी। उसने मुझसे कहा कि तुम हमारे जाल में फंसकर मर जाओगे।
डर के मारे मैं हड़बड़ाकर नींद से जागा और मैंने देखा कि मैं अपने बिस्तर के नीचे था। मैं वहां से उठकर अपने बिस्तर पर आ ही रहा था कि मैंने देखा कि मेरे रूम की अलमारी खुली हुई थी और वहां वही काली आंख वाला मेरे जैसा दिखने वाला आदमी खड़ा था। उसे देखकर मैं डर के मारे बेहोश हो गया। इसके बाद जब मुझे होश आया तो मेरी मम्मी मुझे जगा रही थी। मैं अब लिविंग रूम में था। वहाँ मुझे एक पेपर दिखा जिस पर लिखा था कि उम्मीद है तुम्हारी रात खौफनाक बीती होगी। बहुत दुख की बात है कि तुम हमारे जाल में फंसकर मर जाओगे। मैंने इस बारे में सबको बताया, लेकिन किसी ने भी मेरी बात पर यकीन नहीं किया। मेरा नाम शुभम शाह है। मैं आसाम से हूँ। मेरी ये कहानी साल 2014 की है, जब हम एक बड़े से घर में रहते थे और हमारे पीछे भी बहुत सारे बड़े घर थे। उनमें से एक घर पर एक सब्जी वाला रहता था। एक दिन सुबह का 5 बज रहा था कि अचानक मेरी मम्मी को लगा कि जैसे कोई बहुत जोर से चीखा हो। तो मेरी मम्मी को लगा कि शायद कोई बच्चा चीख रहा होगा और उन्होंने इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। लेकिन थोड़ी ही देर बाद एक बार फिर से किसी के जोर से चीखने की आवाज़ आई। ये आवाज़ किसी औरत की थी और वो चीख हमारे घर के पीछे बने घर से आ रही थी। मैं और मेरी मम्मी तुरंत उठकर बाहर देखने गए। हमें पता चला कि हमारे घर के पीछे जो सब्जी वाला रहता है, किसी ने उसके गले में स्क्रू ड्राइवर से हमला करके उसका मर्डर कर दिया था। इस हादसे के 2 दिन बाद उस सब्जी वाले की आत्मा की शांति के लिए पुजारी जी को बुलाकर उनके घर में पूजा की गई। लेकिन उस सब्जी वाले के घर के सामने अगरबत्ती लगाने जाने से सब लोग डर रहे थे। तब मेरे पापा ने हिम्मत दिखाकर उस सब्जी वाले के घर के सामने जाकर अगरबत्ती जला दी। उसी दिन हमारे पड़ोसियों ने हमारी फैमिली को अपने घर पर डिनर के लिए इनवाइट किया था। उनका घर उस सब्जी वाले के घर के बिल्कुल बगल में ही था, तो हम लोग उनके घर डिनर पर चले गए।
मैं, मेरे मम्मी पापा और मेरी छोटी बहन, हम सब लोग खाना खाते खाते बात कर रहे थे। हम लोगों में से मेरे पापा सबसे जल्दी खाना खाते थे, तो पापा ने खाना ख़त्म करने के बाद हमसे कहा कि मुझे बहुत नींद आ रही है, मैं घर जा रहा हूँ। पापा के मन में पता नहीं क्या आया कि उन्होंने घर जाने के लिए सामने के रास्ते का इस्तेमाल करने की बजाय पीछे का रास्ता चुना। वो थोड़ा आगे गए ही होंगे कि अचानक उन्हें लगा कि जैसे किसी ने उनकी पीठ पर बहुत जोर से मारा हो और उनके पैरों को भी मानो किसी ने कस के पकड़ के रखा हो, जिसके कारण मेरे पापा जमीन पर गिर गए। हम लोगों ने भी खाना खत्म करके थोड़ी देर उन लोगों से बातचीत की। चूँकि रात का 12 बज चुका था तो हम लोगों ने उनसे घर जाने के लिए कहा। घर पहुंचकर हम लोगों ने देखा कि मेरे पापा सोफे पर लेटे हुए थे और दर्द से कराह रहे थे। उनकी हालत देखकर मेरी मम्मी ने उनसे पूछा कि उन्हें क्या हो गया है, तो मेरे पापा ने हमें सारी बात बताई। मेरे पापा दर्द में कराह भी रहे थे और थोड़ी थोड़ी देर बाद बोल रहे थे कि वो मुझे बुला रहा है। मेरी मम्मी को लगा कि पापा सपने में ये सब बातें बोल रहे हैं, लेकिन थोड़ी ही देर बाद पापा जोर जोर से छटपटाने लगे। मेरी मम्मी ने तुरंत उठकर उनसे पूछा कि क्या हुआ। मेरे पापा सिर्फ एक ही बात बार बार बोले जा रहे थे कि वो मुझे बुला रहा है। अब मेरी मम्मी को भी डर लगने लगा था, तो मेरी मम्मी ने कहा कि उन्हें कोई नहीं बुला रहा है। लेकिन मेरे पापा बेड से उठकर दरवाजे से बाहर जाने की कोशिश करने लगे, तो मेरी मम्मी ने तुरंत उठकर सरसों का तेल मेरे पापा के चारों तरफ गिरा दिया। लेकिन इसके बाद भी मेरे पापा नहीं रुके। तभी मेरी मम्मी को घर में रखी रुद्राक्ष की माला का ध्यान आया और वो जल्दी से उस रुद्राक्ष की माला को ले आई और जय माँ काली बोलकर मेरी मम्मी ने वो माला मेरे पापा के गले में पहना दी। उनके ऐसा करते ही उन्हें एक आवाज़ सुनाई दी जो उनसे कह रही थी, भाभी, आपने ये क्या पहना दिया हमें, अब हम यहाँ से जा रहे हैं। ये आवाज़ उस सब्जी वाले की ही थी जिसका मर्डर 2 दिन पहले हुआ था। इस हादसे के बाद मेरे पापा वहीं गिर गए और अगले दिन वो पूरी तरह से ठीक हो गए थे। मेरा नाम गर्वित जेमन है और मैं अलवर राजस्थान का रहने वाला हूँ। मेरी ये कहानी मैंने आज तक किसी को नहीं बताई, क्योंकि मैं जानता हूँ कि कोई भी मेरी इस कहानी पर यकीन नहीं करेगा, लेकिन मेरी ये कहानी एकदम सच्ची है। एक दिन सुबह सुबह मैं और मेरा दोस्त परीक्षित हम दोनों खेलने जा रहे थे कि मुझे कुछ दूरी पर एक बूढ़ा आदमी दिखाई दिया। ध्यान से देखने पर ऐसा लग रहा था कि वो कोई भिखारी है। मुझे उस दिन किसी गरीब या भिखारी को खाना खिलाना था, क्योंकि मैंने मन्नत रखी थी कि अगर मैं अच्छे नंबर से पास हो गया तो मैं किसी गरीब को खाना खिलाऊंगा। तो मैं अपने घर से खाना लाकर उसके पास गया और उस बूढ़े आदमी को खाना दिया। उसे दाल चावल और रोटी देकर जैसे ही मैं पीछे मुड़ा तो मैंने देखा कि मेरे दोस्त के पीछे एक बहुत ही सुंदर लड़की खड़ी थी। उसे देखकर मैंने अपने दोस्त से कहा कि यार देख कितनी सुंदर लड़की है। लेकिन मेरा दोस्त एकदम हैरान हो गया और उसने मुझे लगभग डांटते हुए कहा कि तू कुछ भी बोलता है। वो लड़की इतनी सुंदर थी कि मैं तो बस उसे देखता ही रह गया और वो जब जाने लगी तो मैं अपने आप ही उसके पीछे पीछे जाने लगा। वो मुझे इंदिरा गांधी स्टेडियम, जो कि अलवर में है, वहाँ पर उसके टॉयलेट में ले गई। चूँकि मैं एक नीडर लड़का था तो मैं उसके पीछे पीछे वहाँ चला गया। लेकिन जैसे ही मैं उस टॉयलेट के अंदर गया तो मैंने देखा कि उस लड़की का चेहरा खून से सना था। वो सुंदर लड़की अब कोई भयानक डायन सी दिख रही थी। उसे देखकर मैं बहुत बुरी तरह से डर गया और चीखते हुए वहां से बाहर की ओर भागा। बाहर आते ही मुझे मेरा दोस्त दिखाई दिया। उसने देखा कि मेरे सर से बहुत सारा खून बह रहा था। मेरे दोस्त के साथ ही वो बूढ़ा आदमी भी खड़ा था जिसे थोड़ी ही देर पहले मैं खाना देकर आया था।
वो मेरे पास आया और मुझसे कहा कि वो लड़की जिसका तुम पीछा कर रहे थे वो कोई साधारण लड़की नहीं थी, बल्कि वो एक आत्मा थी जो तुम्हें मारने आई थी। उनकी बातें सुनकर मैं हैरान था। इसके बाद मेरा दोस्त मुझे इलाज के लिए हॉस्पिटल लेकर गया। इस हादसे के बाद आज भी मुझे ऐसा लगता है कि मुझ पर कोई नज़र रखा हो। मुझे हमेशा ऐसा एहसास होता है कि मेरे बिस्तर के नीचे कोई है जो मुझे मारने के लिए वहाँ बैठा है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको ऐसे वीडियोज़ पसंद आते हैं तो इस चैनल को Subscribe करना ना भूलें।